श्रोताओं, आज भागम भाग की जिंदगी में लोग बेतहाशा आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन इस दौड़ में जो पीछे छूट रहा है वो है स्वास्थ्य और शांति। ये भी बात सामने आ रही है कि चाहे वो हृदय रोग हो, मधुमेह रोग हो, डायबिटीज हो, रक्तचाप हो, ब्लड प्रेशर हो, इनके मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। और इसी के साथ साथ एक जो सबसे महत्वपूर्ण चीज सामने आ रही है वो है लोगों का मानसिक स्वास्थ्य का जो स्तर है वो लगातार गिरते जा रहा है। इन्हीं कुछ बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं Dr. Rajeevchoudhary जी। आप योग विशेषज्ञ हैं और panditravishamkarshuklauniversity Raipur के छात्र कल्याण विभाग के अधिष्ठाता हैं, विधि अध्ययनशाला के अध्यक्ष हैं। श्री खिलेश सिन्हा जी हैं जो कि योग विशेषज्ञ हैं और डॉक्टर संस्कृति सिंह हैं जो कि योग और प्राकृतिक चिकित्सा विशेषज्ञ हैं। PARICHARCHA का विषय है AADHUNIK JIVAN SHAILI AUR YOG। जीवन शैली पहले क्या थी और किस तरह से धीरे-धीरे वो परिवर्तित होती जा रही है। Dr. Rajeevchoudhary जी, इस परिवर्तन को आप किस तरह से देखते हैं?
सर, जैसे आपने स्वास्थ्य की बात की तो सबसे पहले तो हम सब के लिए जानना जरूरी है कि हम स्वास्थ्य के कंसेप्ट को, अवधारणा को जान लें। यदि स्वास्थ्य की बात करें तो हम विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 1948 में स्वास्थ्य को परिभाषित किया था और उस समय कोई भी व्यक्ति विशेष शारीरिक रूप से, सामाजिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ हो, उसे ही अच्छे स्वास्थ्य की श्रेणी में रखा जाता था। लेकिन बाद में डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रियलाइज किया कि नहीं, यह जो परिभाषा है तीन आयाम अपूर्ण है। इन तीनों आयामों के अतिरिक्त दो आयाम और हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, जिनको भी अर्जित करना अति आवश्यक है। वो है आध्यात्मिक विकास और संवेगात्मक विकास। यदि हम स्वास्थ्य के उच्चतम स्तर तक को प्राप्त करना चाहते हैं तो आध्यात्मिक स्वास्थ्य और संवेगात्मक स्वास्थ्य को प्राप्त करने के लिए योग से अच्छा साधन नहीं है। और आज के इस मॉडर्न और आधुनिक युग में हम रह रहे हैं, जितने भी साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर्स हैं हमें घेरती जा रही हैं, तो उन सब के उपचार के लिए भी योग एक अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। एक बात मैं और कहना चाहूँगा कि हमें इसको, योग को, योग के क्षेत्र को किसी धर्म विशेष के साथ जोड़कर नहीं देखना चाहिए। अगर हम गहराई से देखें, कोई भी धर्म केवल विश्वास पर आधारित है, लेकिन दूसरी तरफ योग विश्वास पर आधारित नहीं है। योग में विभिन्न विशेषताएं हैं जो योग को धर्म से पृथक करती हैं, जिनमें से तीन मुख्य विशेषताएं हैं। पहली है कि योग अनुभवीय है। यदि किसी अभ्यास सत्र में हम भाग लेंगे तो उसका हमें अनुभव मिलता है, we can feel, हम महसूस करते हैं। योग एक्सपेरिमेंटल है, प्रायोगिक है।
आप देखेंगे कि विश्व स्तर के काफ़ी एक वैज्ञानिक अध्ययन आयोजित किए जा चुके हैं जो सिद्ध कर चुके हैं, चाहे हम रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें या दूसरे रोगों की बात करें, उनके उपचार में योग एक बहुत महत्वपूर्ण और सार्थक भूमिका अदा करता है। इसके अतिरिक्त यदि हम बात करें तो आज के दिन, आज के इस युग में हर व्यक्ति विशेष अपनी बाहरी परत, जिसको कि योग की भाषा में हम कहते हैं अन्नमय कोश, उसको विकसित करने में पूरा जीवन व्यतीत कर देता है। लेकिन किसी भी व्यक्ति विशेष की प्रगति में केवल हमारा जो बाहरी शरीर जो जन्म लेता है, वृद्धि होती है, स्थिरता आती है, क्षीण होना शुरू होता है और अंत में मृत्यु होती है, उसको विकसित करने में लगा देता है। लेकिन योग की भाषा में कुछ आंतरिक परतें भी हैं जिनको कि सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर कहा जाता है। यदि हमें वास्तव में प्रगति करनी है तो हमें अपनी आंतरिक परतों को भी विकसित करना चाहिए और जिनका विकास योग के माध्यम से बहुत आसानी से किया जा सकता है।
जी खिलेश सिन्हा जी, आप क्या पाते हैं कि समाज में किस तरह से जीवन शैली लोगों की बदल रही है और उससे किस तरह से उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है?
अभी भी जो पुराने बुजुर्ग हैं, अगर उसको हम देखें तो वो सुबह पाँच बजे उठ जाते हैं और रात को जल्दी से नौ से दस के बीच में सो जाते हैं। लेकिन अभी की जो समय है, जिस जो हम मॉडर्न लाइफ स्टाइल बोल रहे हैं, वो सच में मॉडर्न होते जा रहा है। सुबह का मतलब होता है ग्यारह से बारह बजे, वो लोगों के लिए अब सुबह होने लगा है। एक्चुअल में सुबह का मतलब होता है ब्रह्म मुहूर्त, लेकिन अब लोग सुबह ग्यारह बजे सो के उठ रहे हैं तो वो भागम दौड़ करके दस ग्यारह बजे सो के उठे तो साढ़े ग्यारह ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, फिर लंच तीन से चार कर रहे हैं और डिनर वही रात को बारह बजे कर रहे हैं। फिर रात को सोने का जो टाइम है वो एक दो बज रहे हैं। तो ये जो जीवन शैली है कहीं न कहीं से हमको प्रकृति से दूर ले जा रहा है। और योग कहता है, योग का मतलब है जुड़ना। योग जो है युज धातु से बना है। युज का मतलब होता है यूनियन, एकात्म हो जाना ही योग है। तो अगर इंसान को स्वस्थ रहना है तो हमको जुड़ना होगा, और जुड़ने के लिए क्या है, हमको अपने से ही जुड़ना है। जैसे जैसे हम बाहर की दुनिया में जुड़ते हैं वो हमको पेन देता है, दुख देता है, पीड़ा देता है। कैसे? जैसे बाहर मोबाइल रखा हुआ है, मोबाइल से जुड़ रहे हैं, टीवी रखा है, टीवी से जुड़ रहे हैं, लैपटॉप है, लैपटॉप से जुड़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं से ये हमको पीड़ादायक है। लेकिन जब हम अपने से जुड़ेंगे, अपने अंदर की जो प्रकृति है, अपने अंदर क्या है, शरीर है, शरीर से जुड़ जाना है। अपने अंदर क्या है, श्वास है, श्वास से जुड़ जाना है। अपने अंदर क्या है, मन है, मन से जुड़ जाना है। अपने अंदर बुद्धि है, बुद्धि से जुड़ जाना है। और अपने अंदर ही आनंद है, तो उस आनंद से जुड़ जाना है, जिसको पंच कोश बोलते हैं। जब हम इस पंच कोश के साथ जुड़ेंगे तो अपना जो शरीर है और ये जो मॉडर्न लाइफ स्टाइल की जो जिंदगी है, उसमें सब में सुधार आएगा। हमको स्वस्थ रहने के लिए ये जो अपने अंदर की जो पांच कोष है, जिसे हम अन्नमय कोष कहते हैं, प्राणमय कोष कहते हैं, मनोमय कोष कहते हैं, विज्ञानमय कोष कहते हैं और आनंदमय कोष कहते हैं, ये पांचों कोष को अगर हमको स्वस्थ रखना है तो अपना जो मॉडर्न लाइफ स्टाइल है, अपना जो दिनचर्या है, उस दिनचर्या को हमको सही करना है। तो सही दिनचर्या क्या है? सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, फिर सही समय पे आपको भोजन करना है, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर, फिर रात को उतने ही जल्दी सोना है। भगवत गीता में बताए हैं, युक्त आहार विहारस्य, अपना आहार भी यौगिक होना चाहिए और अपना विहार भी यौगिक होना चाहिए।
आपने बताया कि जीवन शैली बहुत बिगड़ चुकी है और योग कहता है कि स्वयं से जुड़िए, लेकिन अब ये भी है कि जो वर्तमान परिस्थितियां हैं, जिस तरह से लोगों को अपनी आजीविका के लिए कार्य करना पड़ता है, जिन परिस्थितियों में करना पड़ता है, पूरे विश्व की परिस्थितियां बदली हैं और इन परिस्थितियों को बदलना संभव नहीं है।
जी जी।
तो अब सवाल ये उठता है कि इन परिस्थितियों से कैसे सामंजस्य बिठाएं कि हमारे आजीविका की जो आवश्यकताएं हैं वो भी पूरी हों और हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा रहे। तो डॉक्टर संस्कृति सिंह जी, हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि ये आप बताइए कि किस तरह से जीवन में सामंजस्य की स्थापना हम कर सकें जिससे मनुष्य स्वस्थ भी रहे और अपना काम भी कर सके।
मॉडर्न लाइफ स्टाइल जो इतना बिगड़ा हुआ है, जहाँ पे हम लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर डिजीज़ की बात अगर करते हैं तो यहाँ पे योग का बहुत महत्व है। लाइफ स्टाइल डिजीज़ मीन्स हो गया sugar, BP, thyroid, asthma, joints pain, arthritis, same psychosomatic disorder, stress, anxiety, depression and disease. Sir, आप जो बताए हैं कि AADHUNIK JIVAN SHAILI में जितने भी प्रभाव हमारे हेल्थ को पड़े, हमारे स्वास्थ्य पूरा डिस्टर्ब हुआ, लोग जो है अगर वो अपनी ज़िंदगी में हेल्थ, हैप्पीनेस और फैमिली के लिए ही वर्क करते रहते हैं, पूरी ज़िंदगी उनका यही मानना है कि हम इसी पे वर्क करें। लेकिन अगर मैं बात करूं तो जब तक आप seven dimension physically, mentally, occupationally, environmentally और स्पिरिचुअल, इंटेलेक्चुअल, इस चीज़ से आप नहीं जोड़ेंगे। योग हमें यही सिखाता है कि आप अपने सात डायमेंशन को ठीक कर लें, आप स्वस्थ हो जाएंगे। अगर कोई भी एक चीज़ बिगड़ा हुआ है तो आप कहीं ना कहीं परेशानी फील करेंगे। अगर हम योग को प्रिवेंशन के माध्यम से भी देखें, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। बीमार है करके हमें योग नहीं करना है, आप बीमार मत हो करके आप योग कीजिए। योग से सारे डिजीज जो है हम ठीक कर सकते हैं।
और मैं यही बताऊंगी कि अलग-अलग योग जो है वो हमारे बहत्तर हज़ार नाड़ियों को इफ़ेक्ट करता है। अगर मैं लाइफ फोर्स एनर्जी, जैसे कि अभी अ, सर ने बात कही कि ये इसे किसी धर्म से हमें नहीं जोड़ना है, लेकिन योग अपने से खुद से जुड़ने की बात कही गई है। और भगवान श्री कृष्ण ने भी यही कहा है कि योगा कर्मसु कौशलम, कर्मों में ही आपका योग है। अगर हम बात करें कि योग से कैसे हम बीमारियों को ठीक कर सकते हैं, बहुत सारे ऐसे रिसर्च हुए जिसमें हमने सारे डिजीज़ को ठीक किया है सिर्फ योग से। कहने का मतलब यही है कि योग जो है हमारे जितने भी ब्लड सर्कुलेशन है, ऑक्सीजन लेवल है, कैसे हम इससे बढ़ा सकें। कोविड काल में ऑक्सीजन लेवल कम होने के लिए बहुत सारी समस्याओं को लोगों ने देखा, फील किया इस चीज़ को। लेकिन अगर आप योग करने से तुरंत ऑक्सीजन लेवल कैसे बढ़ता है, इस पे भी बहुत रिसर्च हुए जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा हुआ। अगर मैं प्रतिरोधक क्षमता की बात करूं तो योग की सबसे ज़्यादा रिजल्ट है कि अगर आप योग करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी ही कम नहीं होगी। और मैं नाड़ियों की अगर बात करूं तो हमारे जितने भी मेरिडियंस हैं, पूरा शरीर बहत्तर हज़ार नाड़ियों से बना हुआ है और ये हर नाड़ियाँ मेरिडियंस अगर ब्लॉक होती हैं तो सबसे पहले बहुत जल्दी तरीके से मेरिडियंस को ओपन करने का एक तरीका है, वो है आपका योग।
आपने बहुत अच्छी बात कही कि योग को किसी धर्म से नहीं जोड़ा जाना चाहिए और अब तो ये बात रही भी नहीं क्योंकि पूरा विश्व योग दिवस मनाता है 21 जून को। तो विश्व ने योग के महत्व को स्वीकार कर लिया है। समस्या ये है कि सब कुछ जानने के बावजूद हम योग से क्यों नहीं जुड़ पा रहे हैं और सबसे बड़ी जो चुनौती है वो हमारी जीवन शैली है। तो डॉक्टर चौधरी, क्या सोचते हैं आप कि किस तरह से इस चुनौती का सामना किया जाए?
इसका मुख्य कारण है कि जो आज की पीढ़ी है वो विचारात्मक बातों पर विश्वास नहीं करती है। यदि हम वैज्ञानिक तथ्यों के आधार पर उसको सिद्ध न करें तो आज की पीढ़ी उस पर विश्वास नहीं करेगी। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आज के दिन योग को एक वैज्ञानिक आधारों के साथ जोड़कर एक प्रैक्टिशनर है जो अभ्यास करता है उसको समझाना होगा, जिससे कि ठीक से वो विश्वास उस पर कर पाए, इसके महत्व को जान पाए। एक श्लोक मैं आपसे साझा करना चाहूँगा। ईशा उपनिषद का श्लोक है और योग के महत्व के बारे में बहुत ही गहराई की बात कहता है। न तस्य रोगो न जरा न मृत्यु प्राप्तस्य योगाग्नि में शरीरम। जो लोग योग रूपी अग्नि से अपने शरीर को पकाते हैं, न उनको बुढ़ापा आता है, न उनकी मृत्यु होती है, न ही उनको कोई बीमारी जकड़ती है। तो बीमारी तो तभी नहीं जकड़ेगी जब हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। लेकिन यह था कि हमारे बड़े-बड़े ऋषि मुनियों ने अपने अनुभवों के आधार पर इसको प्रस्तुत किया।
आज के दिन जरूरी है कि प्रायोगिक अध्ययन आयोजित किए जाएं और प्रायोगिक अध्ययन के आधार पर, उनके परिणामों के आधार पर हमें जनता तक ये बात पहुंचानी चाहिए कि योग पूर्णतः विज्ञान पर आधारित है, केवल विचारों पर आधारित नहीं है। दूसरा कारण है कि योग में स्तरीयता की कमी है। समय समय पर जितने भी प्रगाढ़ विद्वान, प्रगाढ़ विदुषियां पैदा हुए, उन्होंने अपने व्यक्तिगत विचार योग के क्षेत्र में उड़ेल दिए, लेकिन हमें केवल स्तरीय साहित्य पर आधारित बात करनी चाहिए। किसी के व्यक्तिगत विचारों पर आधारित, किसी के अपने किसी भी योग के प्रगाढ़ विद्वान व विदुषी ने अपने व्यक्तिगत विचार उड़ेल दिए, उन पर आधारित बात हमें नहीं करनी चाहिए। मैडम ने जैसा कहा था कि नाड़ियों की बात की थी, तो योग का में एक मत है कि हमारे शरीर में एक सूक्ष्म नालिकाएं हैं जिनको नाड़ी कहा जाता है, तो उन बहत्तर हजार नाड़ियों में से तीन मुख्य हैं, क्योंकि यहाँ पर हम स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं तो जानना अति आवश्यक है। तो उन बहत्तर हजार नाड़ियों में से तीन है, ईडा, पिंगला और सुषुम्ना। यदि वैज्ञानिक आधार पर बात करें तो हमारी ईडा नाड़ी हमारे उत्सर्जन तंत्र को नियंत्रित करती है। यदि हमारे उत्सर्जन तंत्र में कोई त्रुटि आती है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, एंटीबायोटिक लेते हैं, लेकिन जो उसका जड़ कारण है उसको दूर नहीं करते हैं। दूसरी तरफ हमारी जो पिंगला नाड़ी है वो हमारे शरीर के दो मुख्य तंत्रों को नियंत्रित करती है, श्वसन तंत्र और रक्त संचार तंत्र। और ये तीनों ही श्वसन तंत्र, रक्त संचार तंत्र और उत्सर्जन तंत्र मुख्य तंत्र हैं। जब तक ये उच्चतम शिखर तक कार्य नहीं करेंगे, किसी भी व्यक्ति विशेष का स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं हो सकता। और योग के माध्यम से हम इन दोनों नाड़ियों के बीच, ईडा और पिंगला नाड़ी के बीच संतुलन स्थापित कर सकते हैं, जिससे कि हम उच्चतम स्वास्थ्य को प्राप्त करते हैं, हम अपना नवोन्मेष करते हैं। और जो घटित होता है हमारी तीसरी नाड़ी से, योग साहित्य के अनुसार, जिसको कहा जाता है सुषुम्ना नाड़ी। और यह भी मत है कि हम सभी आध्यात्मिक शक्ति लेकर पैदा हुए हैं, जिसको कहा जाता है कुंडलनी। कुंडलनी शक्ति एक आध्यात्मिक शक्ति है। जो बीच में अभी बात हुई थी कि हम सामंजस्य स्थापित कैसे करें, तो हम कुंडलनी को जागृत करके हम वो सब आध्यात्मिक शक्तियां विकसित कर सकते हैं, जिससे कि हम अपना सामंजस्य अच्छा स्थापित कर पाएं। योग में स्पेशली गीता में भी कहा गया है कि सम और विषम परिस्थितियों में समान बने रहना ही योग है। और हम सब की वीकनेस है, हम सब की कमजोरी है। हमारे पक्ष में कुछ घटित होता है तो हम हर्षोल्लास से भर जाते हैं कि इस पृथ्वी पर हमसे खुश कोई है ही नहीं, और हमारे पक्ष में कुछ बात नहीं होती तो हम अब इतने विचलित हो जाते हैं, इतने दुखी हो जाते हैं कि इस संसार में हमारे बराबर कोई दुखी नहीं है। और योग के माध्यम से हम अपने आप को सम और विषम दोनों परिस्थितियों में समान बनाए रखते हैं।
डॉक्टर चौधरी, आपने बहुत अच्छी बात बताई कि योग से यदि हम जुड़ते हैं तो हमारा स्वास्थ्य खराब होगा ही नहीं और जो बीमारियां हैं भी वो जड़ से समाप्त हो जाएंगी, तो हमें दवाइयों की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। और डॉक्टर संस्कृति सिंह जी ने भी यही बात कही कि बीमार होने के बाद हम योग की तरफ ना जाएं, पहले से ही योग करते रहें। तो खिलेश सिन्हा जी, योग किस तरह से एक आम आदमी करे, क्या उसका सरलतम रूप हो, किस तरह से उसे वो सहज लगे और वो योग से किस तरह से जुड़ सकता है, इस बारे में कुछ मार्गदर्शन करिएगा।
जी सर, योग का मतलब ही अगर हम देखें तो योग को हम सरल ही कह सकते हैं। योग क्यों करना है और सबका क्या लक्ष्य है? तो योग का लक्ष्य है मोक्ष, फ्रीडम। तो कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग, राजयोग, ये चार योग बताए हैं जो मुख्य हैं और बहुत सारे हैं, लेकिन ये चार योग मुख्य है, जिसमें हमको लास्ट में मोक्ष की बात बताते हैं। मोक्ष का मतलब ऐसा नहीं कि हमको मरने के बाद मृत्यु उपरांत कुछ मिलेगा, वैसा कुछ नहीं है। मोक्ष का मतलब है फ्रीडम, स्वतंत्रता। तो जीते जीते जो हम स्वतंत्रता का अनुभव करते हैं वो मोक्ष कहलाता है। तो आम इंसान कैसे योग को करें? तो जैसे कोई कर्म कर रहा है, किसी को काम करने में आनंद आता है तो वो उसके लिए कर्म हो गए। लेकिन अब यहीं पे सब क्वेश्चन करेंगे कि हम तो हर रोज अपना काम कर रहे हैं, फिर हमको फ्रीडम या मोक्ष या आनंद क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि वो सिर्फ कर्म कर रहा है। जब कर्म में योग जोड़ देगा तो कर्म योग होगा। कैसे जुड़ेगा वो? जो कर्म कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, उसको वर्तमान समय में रह करके और उस काम से जुड़ करके करना होगा। तो वो जो कर्म है, जो भी काम है, उसमें उसको आनंद मिलेगा। और जब उसको आनंद मिलेगा तो वो कर्मयोग हो जाएगा और कर्मयोग होने की वजह से उसको आनंद की प्राप्ति होगा और आनंद की प्राप्ति होने से उसको मन जो है शांत होगा। शांत होगा मन तो फ्रीडम की ओर जाएंगे। वैसे ही भक्ति योग, जो भक्ति कर रहे हैं उसको अपना जो भक्ति है उसको बहुत अच्छे से करना है तो भक्ति योग हो जाएगा। फिर राजयोग, राजयोग में हमको थोड़ा समझना होगा, जिसे सभी योग के राजा बोलते हैं। इसमें अष्टांग योग आते हैं, जिसमें बहिरंग योग और अंतरंग योग होता है। बहिरंग योग में यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार। अंतरंग योग में धारणा, ध्यान, समाधि, जिसमें हम कोशिश ये करते हैं कि ये सभी आठों जो अंग है, यम, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, नियम, शौच, संतोष, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान, ये सबको करते हुए हमको आसन में जाना चाहिए। आसन बहुत सारे हैं, लेकिन महर्षि पतंजलि ने इसका एक ही सूत्र दिया है, वो है स्थिरम सुखम आसनम। ऐसा कोई भी पोस्चर जिसमें आपको स्थिर होना है और स्थिर होने के बाद आराम से आपको रिलैक्स होके मन को शांत करके प्रेजेंट टाइम में रहते हुए सुख का अनुभव करना, वो आसन कहलाएगा। वैसे ही आगे बढ़ते हैं तो प्राणायाम आता है। प्राणायाम का मतलब होता है प्राणस्य आयाम प्राणायामः।
जो आप प्राणा श्वास ले रहे हैं, प्राणा का मतलब श्वास लेना, श्वास छोड़ना, उस प्राणा को आपको फील करना होगा। जब हम फील करेंगे श्वास आ रहे हैं, श्वास जा रहे हैं, तो अपना मन शांत होगा। मन शांत होगा तो अपने स्वास्थ्य में सुधार होगा, स्वास्थ्य में सुधार होगा तो हम स्वस्थ हो जाएंगे। स्वस्थ होना और स्वास्थ्य सुधार मन की शांति मोक्ष की ओर ले जाता है। फिर प्रत्याहार, प्रत्याहार का मतलब है जो अपना सेंस ऑर्गन है उससे डिटैचमेंट। अपना जो दसों इंद्रियां है, पांच कर्म इंद्रिया, पांच ज्ञान इंद्रिया, तो वो जो इंद्रियास है, तो इंद्रियों से अपना एनर्जी सबसे ज्यादा लॉस होता है, देखना सुनना, तो उसको कैसे हम अपने वश में करें वो हमको सिखाया जाता है योग में। फिर अंतरंग योग में धारणा, ध्यान, समाधि। धारणा का मतलब होता है अपने आप को धारण करना, देश बंध चित्तस्य धारणा। एक पॉइंट पे आना है अपने को। अगर हमको एक्सपांशन करना है तो कोई एक बिंदु पे आके एक्सपांशन करना है। पहले समझना है क्या करना है, स्ट्रेस फ्री होना है, तो स्ट्रेस फ्री होना है तो पहले उसको समझना है, हाँ हमको धारणा करना है। धारणा के बाद एक स्टेप आगे की बात करते हैं, वो है ध्यान। ध्यान मेडिटेशन। धारणा के बाद जो आप ध्यान लगा रहे हो उस पर एक्सपांशन हो जाना है, फ्री हो जाना है। जैसे जैसे फ्री होते जाएंगे, फ्री होते जाएंगे, आप फ्रीडम में चले जाएंगे, जिसको हम मोक्ष कहते हैं। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। वैसे ही एक योग और है ज्ञान योग, जिसमें हम अपने ज्ञान को, नॉलेज को उपयोग करते हैं और मोक्ष की प्राप्ति करते हैं। ये जो चार योग है इसलिए बताए हैं कि दुनिया में डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के इंसान पाए जाते हैं। किसी को भक्ति करना अच्छा लगता है, किसी को ज्ञान अर्जित करना अच्छा लगता है, किसी को कर्म करना अच्छा लगता है, तो किसी को अष्टांग योग करना पड़ता है। जो जिस लेवल में है उस रास्ते को चुने और आगे बढ़े, फ्रीडम मिलेगा, आनंद मिलेगा। आनंद ही योग है।
सिन्हा जी, आपने बहुत विस्तार से बताया कि योग क्या है और जैसे कहा भी जाता है कि बीमारी से मुक्ति पाना योग का एक बाई प्रोडक्ट है।
जी सर।
मुख्य जो योग का उद्देश्य है वो तो मोक्ष की प्राप्ति है। लेकिन अभी यदि हम अपने आप को वर्तमान परिवेश से जोड़ें तो एक आम आदमी जो कि भागम भाग की ज़िंदगी जी रहा है और उसको इसी में समय निकाल कर योग के लिए भी समय देना है और अपने आप को स्वस्थ रखना है। यदि हम व्यवहारिक दृष्टि से देखें डॉक्टर संस्कृति सिंह, तो एक आम मनुष्य अपने लाइफ स्टाइल में, अपनी जीवन शैली में किस तरह से योग को अपनाए, वो क्या-क्या आसन करे या क्या कुछ करे जिससे उसका अपने दैनिक जीवन के कार्य भी चलते रहें और वो स्वस्थ भी बना रहे।
अगर मैं आज मॉडर्न युग की बात करूं तो यहाँ पे लोगों के पास बिल्कुल टाइम नहीं है अपने आप को फिज़िकली एंड मेंटली फिट करने के लिए। सेट फ्री इंडिया की अगर मैं बात करती हूँ, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन और डिजीज़, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सिटिंग वर्क, जो लोग सात घंटे आजकल आठ घंटे वर्क कर रहे हैं, मतलब ये सात स्मोकिंग की बराबर रिसर्च हो गया है कि आप इतना स्मोकिंग कर रहे हैं।
तो सबसे पहले हमें फिजिकल डे रूटीन जो है हमारा होना चाहिए, जिसमें हाफ एन आवर मिनिमम आपको योग करना बहुत ज़रूरी है। दस मिनट आपका प्राणायाम होना चाहिए, जिसमें हम अपने ब्रीदिंग एक्सरसाइज के थ्रू अपने ब्रीदिंग को, तीनों नाड़ियों को, इडा पिंगला सुषुम्ना को बैलेंस करेंगे। और रिवर्स की अगर मैं बात करूं, डिजीज़ अगर आपको हो गया है तो आप डॉक्टर्स की सलाह के अकॉर्डिंग कौन-कौन से डिजीज़ में कौन-कौन से आसन करने चाहिए वो बहुत ज़रूरी है। उसमें जैसे कि बहुत रिवर्सल डायबिटिक की बात हुई, थायराइड रिवर्स हो सकता है कि नहीं, तो इसमें योग का बहुत महत्व है। और अभी जो एचआईवी अगर केसेस की मैं बात करूं तो उसमें योग का बहुत बड़ा रिजल्ट आया है। थायराइड, मोटापा, डायबिटिक, हाइपरटेंशन ऐसे डिजीज़ में हमें कुछ स्पेसिफिक आसन हैं जिसे करना चाहिए, लाइक ताड़ासन है, तिर्यक ताड़ासन है, भुजंगासन है, पवन मुक्तासन है, शवासन है, वज्रासन है। हर हाफ एन आवर की अगर हम योगासन करें, योग का मतलब है बियॉन्ड मैट। हम जो मैट बिछा के जो एक्सरसाइज के फॉर्म पे योग लेके आए हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। योग का मतलब ही है अपने से जुड़ना, मतलब मैट में जो आप आसन कर रहे हैं it's not important. Important ये है कि हम मन के साथ कैसे अपने योग को जोड़ रहे हैं। लाइफ फोर्स एनर्जी जो हमारे ब्लॉकेज को खोलती है, सेवन मेजर चक्रास जो होते हैं जिसके स्पेशल आसन हैं, अगर हम सिर्फ सात ऐसे चक्रास हैं हमारे, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, अनाहत चक्र, विशुद्धि चक्र, आज्ञा चक्र, सहस्त्रार चक्र, इसके एक एक आसन कर लें। और इसके अलावा सूर्य नमस्कार, अगर हम सिर्फ सूर्य नमस्कार एटलीस्ट ट्वेल्व राउंड्स बारह बार कर लें तो हम अपनी जो आधुनिक दिनचर्या है उसमें अपने आप को डेली टाइम भी दे सकते हैं। और मैं डेफिनेटली ये बोलूँगी कि हमें अपने लिए टाइम देना बहुत ज़रूरी है।
डॉक्टर सिंह, आपने बहुत अच्छे से एक व्यवहारिक उपाय बताया हमारे श्रोताओं को कि किस तरह से वो अपने जीवन शैली में योग को समाहित कर सकते हैं और उसका लाभ ले सकते हैं। कुल मिलाकर डॉक्टर चौधरी, हम अब ये जानना चाहेंगे कि एक आम आदमी किस तरह से योग को स्वीकार करे और उसके लिए किस तरह से वो अपनी सोच को परिवर्तित करे, इस बारे में आप क्या अपने अनुभव के आधार पर बताना चाहेंगे श्रोताओं को?
पहली बात तो यह है कि योग केवल हमें रोगों की योग रोकथाम के लिए उसका अभ्यास करना चाहिए, पूर्णतः हमें उपचार के लिए योग पर निर्भर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि रोकथाम में तो बहुत ही एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है योग, लेकिन यदि हम उपचार के लिए पूर्णतः योग पर निर्भर रहेंगे तो हो सकता है कहीं ना कहीं हम असफल हों। ये कि बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है कि प्रत्येक व्यक्ति को रखनी चाहिए। दूसरी बात, आज का हर व्यक्ति तत्काल प्रभाव चाहता है, लेकिन हमें ध्यान रहे कि योग के विभिन्न प्रकार के प्रभाव हैं, उसके तत्काल प्रभाव भी हैं और दीर्घकालिक प्रभाव भी हैं। तो हमें वेट करना चाहिए, इंतजार करना चाहिए कि वो प्रभाव उजागर हो सकते हैं दो दिन बाद, दस दिन बाद, एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद। हो सकता है कि आज हम अभ्यास करें तो उसके प्रभाव काफ़ी दिनों के बाद उजागर हों। उदाहरण के तौर पर अनुलोम विलोम प्राणायाम है, उसके दोनों प्रकार के प्रभाव हैं, उसके तत्काल प्रभाव भी हैं। यदि आप अभी करेंगे तो आपकी मेंटल स्टेट, आपकी मानसिक दशा में परिवर्तन तत्काल दिखाई देगा और इसके दीर्घकालिक प्रभाव भी हैं। तीसरी बात में कि यदि हम शोध पर आधारित और अनुसंधान पर आधारित बात करें, अगर हम अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना चाहते हैं, अपनी फिटनेस बढ़ाना चाहते हैं, अपनी शक्ति बढ़ाना चाहते हैं, अपनी सहन शक्ति बढ़ाना चाहते हैं, तो बड़े बड़े प्रगाढ़ विद्वानों ने अपने शोध पत्रों में सुझाव दिया है कि हमें अपने रोज के अभ्यास सत्र में तीन विभिन्न क्षेत्रों के अभ्यास अनिवार्य रूप से सम्मिलित करने चाहिए। हम कुछ आसन रखें, हो सकता है खड़े होकर किए जाने वाले आसनों की श्रेणी में कुछ हों, कुछ पेट के बल किए जाने वाले हों, कुछ पीठ के बल किए जाने वाले हों, और अनिवार्य रूप से एक या दो प्राणायाम अपनी सुलभता अनुसार करने चाहिए। और यदि कोई उच्च रक्तचाप से पीड़ित है तो उन्हें बिना कुंभक के, बिना कुंभक, कुंभक का अर्थ है कि श्वास रोके बिना हमें वो प्राणायाम करना चाहिए जिसमें हमें कुंभक की आवश्यकता नहीं है, उदाहरण के तौर पर अनुलोम विलोम प्राणायाम। और तीसरा भाग जो अनिवार्य रूप से हमें अपने अभ्यास सत्र में सम्मिलित करना चाहिए वो है ध्यान, मेडिटेशन। यदि ध्यान की बात करें तो विभिन्न प्रकार के ध्यानों के अभ्यास एक योग लिटरेचर साहित्य में है। कुछ एकाग्रता वाले ध्यान है, कुछ माइंडफुलनेस मेडिटेशन की श्रेणी में भी हैं। तो हमें किसी भी एक और दूसरे भी कंसेप्ट्स हैं, जैसे सहज योग मेडिटेशन है, बड़ा एक सरल है करना, ट्रांसीडेंटल मेडिटेशन है, बड़ा सरल है, और जो सरलतम है प्राण धारणा। यदि छलकती हुई भाषा में बात करें, प्राण मीन्स हमारा रेस्पिरे, हमारा श्वास, एक कंफर्टेबल, एक आराम दायक आसन में हम बैठकर अपने श्वास पर ध्यान केंद्रित करें, वो भी एक सरलतम मेडिटेशन ध्यान की श्रेणी में आता है। तो अनिवार्य रूप से इन तीनों क्षेत्रों का हम अभ्यास करें, जरूर हमें स्वास्थ्य में लाभ होगा, हमारा रिजुविनेशन, हमारा नवोन्मेष होगा, और केवल हमें शारीरिक लाभ ही नहीं मिलेगा, हम अपने संवेगों पर भी नियंत्रण रख सकते हैं और हमारा आध्यात्मिक विकास भी होगा। तो आध्यात्मिक विकास के बारे में यदि कहें तो अष्ट शक्ति के नाम से योग में जाना जाता है, जो हम सभी आठ शक्ति लेकर पैदा हुए हैं, जिन्हें हम आध्यात्मिक अष्ट शक्तियां कहते हैं, उनका विकास होगा और हम जीवन के हर क्षेत्र में सफल होंगे, चाहे शैक्षणिक क्षेत्र की बात करें, शारीरिक बात करें, चाहे सामाजिक रूप से भी हर व्यक्ति के साथ हमारे संबंध अच्छे होंगे, हम अपना सामंजस्य बहुत अच्छे तरह से निभा सकते हैं। तो योग का संबंध केवल हमारे शारीरिक विकास या केवल मानसिक विकास से नहीं है, दूसरे भी बहुत आयाम हैं। हर आयाम को हम अर्जित करते हैं योग के अभ्यास से।
बहुत अच्छी आपने जानकारी दी डॉक्टर चौधरी, और आज आप तीनों विशेषज्ञों ने जो विचार और जो जानकारियां सामने रखी, उससे यही बात सामने आती है कि आज मनुष्य की जीवन शैली बुरी तरह से बिगड़ चुकी है और लगातार इस जीवन शैली बिगड़ने से उसको शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, मानसिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, वो अपने आप को स्वस्थ महसूस नहीं कर पा रहा है। यदि इन सारी समस्याओं का कहीं समाधान है तो वो योग में है। और सही स्वास्थ्य की परिभाषा भी यही है कि ये नहीं कि आपको रोग नहीं है, बल्कि आपको हर समय अपने अंदर एक आह्लाद की अनुभूति होना चाहिए और ये अनुभूति यदि कोई दे सकता है तो योग ही दे सकता है। तो Dr. Rajeevchoudhary जी, श्री खिलेश सिन्हा जी और डॉक्टर संस्कृति सिंह जी, आप तीनों इस PARICHARCHA में भाग लिए, अपना कीमती समय दिया, इसके लिए हम आपके बहुत आभारी हैं।